आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं आज आप लोग? तो आज की वीडियो होने वाली amaryllis लिली पे। ये बहुत ही खूबसूरत एक पौधा है, जिसका बहुत ही खूबसूरत फूल आता है। साल में सिर्फ एक बार इसकी फ्लावरिंग देखने को मिलती है, पर जब भी ये फ्लावरिंग करता है तो आपके पड़ोसी इस तरफ, इसके फ्लावर की तरफ खींचेंगे, आपका ध्यान भी इसके तरफ खींचेगा। आपके पड़ोसी ये कहेंगे हमें भी ऐसा पौधा ला दीजिए। मेरे साथ ये सब हो रहा है, मेरे पड़ोसी डेली पूछते हैं कि ये पौधा आपने कहाँ से लिया। तो मैं आप सब लोग को आज बता रहा हूँ कि जो प्लांट है ये आपको बहुत ही कम नर्सरियों पे देखने को मिलेगा। अगर आपके आसपास कोई बड़ी नर्सरी है तो वहाँ आपको ये मिल जाएगा। बाकी इसके ज़्यादातर बल्ब मिलते हैं। बल्ब इसका जो होता है वो एक प्याज के आकार का होता है, जैसा प्याज होता है उसी आकार का इसका बल्ब होता है। आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं amaryllis lily bulb, तो आपको इसके बल्ब दिख जाएंगे। अगर आप इसको काफ़ी सस्ते रेट पे लेना चाहते हैं तो फिर आप ऑफलाइन मार्केट से लें। मैंने अपना बल्ब कहाँ से लिया है अगर आप मेरे को कमेंट करते हैं तो मैं उस दुकान पे जाऊंगा और वहाँ वीडियो शूट करूंगा। वहाँ पे आपको लिली वैरायटी के सभी तरह के बल्ब ट्यूबर मिल जाएंगे। ये बल्ब मैंने तीस रुपये का लिया था, मैंने दो बल्ब लिए थे साठ रुपये के, और एक साल में ये कई गुना बढ़ जाते हैं। इनके बेबी प्लांट निकलते हैं, उनके नीचे छोटा सा जो होता है बल्ब तैयार होता है, फिर धीरे धीरे वो बढ़ता रहता है। आप उनको अलग अलग गमले में शिफ्ट कर दें तो आप एक बल्ब से कई बल्ब आप कर सकते हैं, और आप चाहें तो अपने फ्रेंड को या फिर आप आगे सेल भी कर सकते हैं उस बल्ब को। तो फ्रेंड्स ये प्लांट मैं लेकर आया था तीन साल पहले। तो फ्रेंड्स अब मेरे पास कई तरह के बल्ब हो गए हैं और मैं इनको कई कई लोगों को मैंने इनको गिफ्ट भी दे दिया है। कई बल्ब मैंने ऐसे ही दे दिए हैं और मेरे पे इस समय अभी चार बल्ब लगे हुए हैं, जिसमें अभी दो पे फ्लावरिंग हुई और दो बहुत छोटे हैं। तो आप जब भी मार्केट से या ऑनलाइन बल्ब लेते हैं तो बड़े साइज का लें, तभी उसकी फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी। इसकी फ्लावरिंग का जो समय है वो साल में सिर्फ एक ही बार करता है, जो कि मार्च से अप्रैल। अगर किसी के घर में ये प्लांट लगा है, उसने दो बार फ्लावरिंग ले रखी है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस प्लांट की कोई ज़्यादा केयर नहीं है। जब आपका बसंत का समय आता है तभी आप इसको फर्टिलाइज़ कीजिए, और साल के बाद इसको फिर ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि इसके पत्ते ही ग्रोथ करते हैं। उस समय आप इसको कोई खाद ना दें तो भी ये ग्रो होता रहता है। सर्दियों में ये प्लांट जो होता है काफ़ी डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि ठंड ज़्यादा हो जाती है। पर जैसे ही फरवरी के पंद्रह फरवरी से बाहर के दिन लगते हैं तो इस पर दोबारा से फ्लावर जो होते हैं, एक स्टोक निकलती है, उसमें से तीन से चार फ्लावर लगते हैं एक स्टोक पे। तो आप देख सकते हैं मेरे प्लांट कितना खूबसूरत लग रहा है। तो आप अगर इसको चाहते हैं कि इसका फ्लावर कई दिनों ऐसे ही खूबसूरत से बना रहे तो आप जब फ्लावर ये खिल जाता है, जिस दिन भी आपका ये फ्लावर खिलता है तो आप इसको सेमी शेड में ले आएँ या अपने कमरे में भी रख सकते हैं। अगर आप इसको फुल दिन की सनलाइट में रखते हैं, जो कि मार्च या अप्रैल में फुल दिन की सनलाइट जो होती है, काफ़ी तेज़ धूप होती है, अगर उस समय इसका फ्लावर अगर बाहर रहता है तो ये काफ़ी जो धूप तेज़ होती है उसके कारण इसका जो फ्लावर रहता है वो बहुत जल्दी मुरझा जाता है। मैंने भी इस प्लांट को अपने गेट पे लगा रखा था, जहाँ पे फुल दिन की सनलाइट नहीं डायरेक्ट आती है, सिर्फ छाएँ रहती है वहाँ पे पूरे दिन। तो वहाँ पे मैंने रख रखा था, तो मेरे गेट की खूबसूरती भी बनी हुई थी और मैं आपके साथ ये प्लांट शेयर भी करना चाहता था, ताकि आपने अभी तक ये प्लांट ना लगाया हो तो आप भी लगाएं। फ्रेंड्स, आप प्लांट कोई भी लगाएं, ये सब हमारे पर्यावरण के लिए बहुत अच्छे होते हैं, तो आप पेड़ पौधे ज़्यादा लगाएं। आप ज़रूर किसी एक प्लांट पे ना जाएं, आपको जितनी जगह मिलती है, आपकी अगर टेरेस गार्डन है या बालकनी है, तो मैं कहता हूँ आप अपने जीवन में चार से पाँच प्लांट ज़रूर लगाएं और हो सके तो पेड़ भी लगाएं। ये सब हमारे पर्यावरण को बचाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसे लगी? अगर अच्छी लगी तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें, ताकि भविष्य में आपके लिए हम ऐसी खूबसूरत वीडियो प्लांट की लाते रहें। तो आज का फ्लावर आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जल्दी आपके लिए एक हम न्यू वीडियो लेकर आएंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए और ऐसे ही पेड़ पौधे लगाते रहिए और अपने पर्यावरण का भी ख्याल रखिए। फिर मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में हर रविवार को बारह बजे। आप दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलता हूँ मैं जल्दी आपको एक फिर रविवार को।